हेलो NEET एस्पिरेंट्स तो यार रिजल्ट भाई साहब आउट हो चुका है। रिजल्ट देख लें एनटीए की वेबसाइट पर अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है, अगर अभी तक नहीं चेक किया है तो आप चेकआउट कर लें। भयंकर वेरिएशंस हैं भाई साहब, आप आइडिया नहीं लगा सकते हो जितने पर एमबीबीएस मिलने का चांस था, है ना, उतने पर अब आपको बीएमएस गवर्नमेंट मिल रहा है। एक बहुत अनएक्सपेक्टेड है यार, it is totally unexpected. Just you think it कि 655 पे रैंक बन रही है 25,000, है ना, और 604 पे लगभग कुछ 75,000 के आसपास रैंक है 604 पे। 585 पे करीब 98,000 के आसपास रैंक बन रही है, 1 लाख के नियर अबाउट 585 पे। तो it is totally unexpected. Last year 510 पे अंठानवे हज़ार रैंक थी। अब दुखदा का विषय ये है कि सर हमको चाहिए Private BMS College, और वो कैसे मिलेगा वो आप मुझे बताइए। ये गुड न्यूज़ है आप सभी के लिए। आप किसी भी स्टेट से हो और आप यूपी के अंदर Private BMS के लिए एडमिशन के लिए अगर अप्रोच आउट कर रहे हैं तो हम आपकी काउंसलिंग कितने में कर रहे हैं? थाउजेंड रुपीज़ में, एक हज़ार रुपये में। उसमें काउंसलिंग का कंप्लीट सपोर्ट है, जिसमें फॉर्म फिलिंग हो गया, चॉइस फिलिंग हो गया और सीट लॉकिंग हो गया। किस कॉलेज की क्या फीस है, कौन से कॉलेज कितना चार्ज करता है, एग्जैक्टली मेरी टीम आपको पहले से बता देगी। अब ये, अ, यूपी में ही, अ, जो बच्चे लेना चाह रहे हैं उनके लिए है अभी सिर्फ offer. First come first serve basis पे है, पहले आओ पहले पाओ, ठीक है। NEET क्वालिफाई होना मैंडेटरी है। थाउजेंड रुपीज़ है फोर्टीन ऑफ जून तक, offer valid till fourteen of June. Private BMS admission open, ये स्पेशली फॉर यूपी बीएमएस के लिए आप ऐसे कह सकते हो, ठीक है। इनरोल करो भैया, टीम से बात करो। फोर्टीन जून के बाद five thousand rupees counselling fees हो जाएगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, आप डायरेक्टली भी इनरोल कर सकते हैं, है ना। बिकॉज Private BMS के अंदर बहुत बड़ा एक मार्केट स्कैम है। मार्केट स्कैम किस चीज़ का? फीस कॉलेज कुछ बताता है, लेता कुछ है, और कहीं ना कहीं हमको एक पैकेज सिस्टम बता दिया जाता है। सर हम महाराष्ट्र से हैं, मैंने हर एक स्टेट का लिया हुआ है। अभी आगे जो भी प्रॉब्लम्स हैं, प्रॉब्लम्स के साथ सॉल्यूशन पे भी आज बात करेंगे, और मैं आपके लिए एक सपोर्ट लेकर आया हूं, वो भी हम आपसे डिस्कस करेंगे। जनरल कैंडिडेट के लिए, जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 164। अब जिसका भी भाई 164 से लेस है, अगर आपकी स्कोरिंग 164 से 146 के बीच में है, ये 50 परसेंटाइल है और ये 45 परसेंटाइल है। अगर परसेंटाइल रिवाइज्ड होता है तो 146 तक वालों के ही चांस हैं। सारे स्टूडेंट को यहाँ पर जिसकी बहुत स्कोरिंग कम है उसके चांस वगैरह नहीं होंगे।
ओबीसी, एससी और एसटी के लिए 129। तो सिंपली मैं बोलूँगा क्वालिफाई हुए हो, दो तीन नंबर से पाँच नंबर दस नंबर से रह गए हो, रिवाइज्ड कट ऑफ का आपको वेट करना पड़ेगा, वो आती है मॉपअप राउंड के बाद में, लास्ट ईयर आई थी। अब ये सर बड़ा भयानक सा चार्ट आपने बना दिया है। अगर आप यार बिहार से हो तो आपके यहाँ पर कॉलेज कम है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन उतना अच्छा नहीं है, और आप यूपी में कहीं ना कहीं एडमिशन के लिए अप्रोच आउट करते हो, बनारस में, मिर्ज़ापुर में, जौनपुर में, गोरखपुर में, तो ये बनारस, ये बिहार की सिचुएशन है। गुजरात एक क्लोज स्टेट है तो लो स्कोरिंग वालों को अलॉटमेंट नहीं मिलती है। बहुत बार जब बच्चों को डीम्ड नहीं मिलता है, कम फीस में अच्छा कॉलेज और सस्ता कॉलेज चाहिए होता है, तो बच्चा यूपी की तरफ मूव करता है। ये एचआर मतलब हरियाणा, तो हरियाणा में भी हाई पेइंग कैपेसिटी कॉलेज है। यूपी के अंदर आपको two lakh four thousand six hundred के फीस स्ट्रक्चर पर कॉलेज मिल जाता है। ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में इस बार 350 से 375 तक ये एक्सपेक्टेड है, 375 सेफ है। उसके बाद तो यार कॉलेज जो बढ़ गए हैं, थोड़ी बहुत कट ऑफ बैलेंस होगी तो 350, 350 से नीचे अगर एक मार्क्स है तो मेरी एक्सपेक्टेशन ये कहती है कि आपको महाराष्ट्र में कॉलेज नहीं मिलेगा, आपको डीम्ड के थ्रू या किसी अदर स्टेट काउंसलिंग के थ्रू Private BAMS College का बंदोबस्त करना पड़ेगा। ये हो गया महाराष्ट्र। उसके बाद में राजस्थान। अगर आप राजस्थान से हो तो भी आपको बहुत बड़ी दिक्कत है। लेस देन 350, अगर 350 से कम है लाइक महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में तो वॉल्यूम ज़्यादा है, यहाँ पर राजस्थान में वॉल्यूम भी ज़्यादा है, कॉलेज भी कम है, तो यहाँ पर बड़ी दिक्कत। वॉल्यूम यहाँ पर ऐसे ज़्यादा हो जाता है क्योंकि बच्चा कोटा में कोचिंग करने जाता है तो इलेवन ट्वेल्थ वो कोटा से ही कर लेता है, फिर वो सोचता है यहीं पर मेरे को कॉलेज भी मिल जाए, और वो वहीं पर कोई ना कोई कॉलेज के लिए रीच करने लगता है, फिर उसकी वहीं पर कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन हो जाती है। अब जो बच्चा राजस्थान का है वो यूपी में अगर आएगा तो आगरा या फर्रुखाबाद लोकेशन सेलेक्ट करता है, बिकॉज कनेक्टिविटी वाइज उसको ईजी पड़ता है। फिर आ जाओ आप दिल्ली में। अगर आप दिल्ली की बात करोगे तो दिल्ली के अंदर कोई भी एक सिंगल प्राइवेट कॉलेज नहीं है। एनसीआर रीजन में ज़रूर दो तीन कॉलेज आते हैं, बट वो हर एक बच्चे को नहीं मिल पाएंगे। तीन कॉलेज हैं, हंड्रेड का इंटेक है, थ्री हंड्रेड सीट्स हो गई, थ्री हंड्रेड स्टूडेंट का सेटलमेंट होगा, बाकी बच्चे कहाँ जाएंगे? तो उनके लिए भी कहीं ना कहीं दिल्ली का बच्चा आगरा या मथुरा के लिए मूव करता है। ये कंप्लीट कहानी है बाकी स्टेट्स की। अब Uttar Pradesh यार बड़ा खतरनाक सिचुएशन पे है इस समय, बट मैं कुछ चीज़ों को भी बताऊंगा, कुछ फैक्ट्स ऐसे बताऊंगा जो पहले से अब चेंज हो चुके हैं। सबसे पहले अगर आप देखोगे तो भैया एक तो ओपन स्टेट है, एक तो अपने स्टेट का कंपटीशन प्लस इतने सारे स्टेट का कंपटीशन, तो कोई भी बच्चा आकर सीट ले लेता है। ओपन स्टेट है, two lakh four thousand six hundred के फीस स्ट्रक्चर से तीन लाख रुपए तक यहाँ पर फीस है पर ईयर की, ठीक है।
क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पहले से धीरे धीरे इम्प्रूव हो रहा है, मैं इस चीज़ की तारीफ करूंगा, बिकॉज एक समय और एक दौर ये भी था कि बच्चा यूपी नहीं आता था एजुकेशन के लिए। आज के टाइम पे इतने सारे स्टेट से आता है और जब क्वांटिटी ज़्यादा होती है तो कंपटीशन अच्छा होता है। अब यूनिवर्सिटी का एक सेंट्रलाइज सिस्टम हो गया है, जैसे मैंने लिखा है, जैसे जितने भी कॉलेज हैं वो किसी ना किसी एक यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड हैं, वो है गुरु गोरक्षनाथ यूनिवर्सिटी। अब पहले क्या हुआ करता था, वो रीजनल कॉलेज से एफिलिएटेड हुआ करते तो उनकी क्वालिटी उतनी अच्छी इंप्रूव नहीं होती। अब क्या है, सेंट्रलाइज सिस्टम है, एग्ज़ाम एक साथ होंगे, रिजल्ट एक साथ आएगा। जब रिजल्ट आएगा तो उसमें हमको ये भी पता चलता है कि भैया हम Uttar Pradesh के अंदर लाई कहाँ कर रहे हैं। तो इस तरह से क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी इम्प्रूव इम्प्रूव हुई है। और फेयर काउंसलिंग प्रोसीजर, पहले कुछ ना कुछ गड़बड़ी बनी रहती थी, अब एकदम वाइट कॉलर पर होता है भैया। कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट है, जैसे कि मैंने बताया, गुड स्टूडेंट डाइवर्सिटी। अब इतने स्टेट के बच्चे यूपी में आ रहे हैं, ओपन स्टेट होने के एक बेनिफिट है, है ना। मतलब बेनिफिट ये है कि आपके साथ में बच्चा महाराष्ट्र का भी पढ़ रहा होगा, अदर स्टेट का भी पढ़ रहा होगा, तो आपका एक इन फ्यूचर रेफरेंसेस के लिए एक नेटवर्क बहुत अच्छा बिल्ड हो जाता है। ये वो कॉलेज हैं जो यूपी के अंदर एक टॉप पोजीशन पर एग्जिस्ट करते हैं या स्टूडेंट की डिमांड में रहते हैं। बच्चे इनकी कट ऑफ जानना चाह रहे थे, इसलिए मैंने उनको यहाँ पर रखा हुआ है। और इस रैंकिंग में जो टॉप फाइव की रैंकिंग है, इसमें भी मैंने काम किया हुआ है कि रैंकिंग किस चीज़ों पर बेस पर की है, वो फैक्टर्स भी मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं। पहला एकेडमिक्स, फैकल्टी, है ना, फैकल्टी तो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है भाई, और hospital exposure, student diversity with good NEET score. Good NEET scoring का जहाँ पर बच्चा अच्छा होगा वहाँ पर कंपटीशन अच्छा होगा, वहाँ पढ़ने वाला एनवायरनमेंट होगा। और यूनिवर्सिटी पासिंग परसेंटेज, मतलब यूनिवर्सिटी पासिंग परसेंटेज मतलब यूनिवर्सिटी रिजल्ट होना चाहिए यहाँ पे। जो यूनिवर्सिटी का रिजल्ट आता है उसमें कितने बच्चे पास हुए हैं, किस परसेंटेज से किस कॉलेज में पास हो रहे हैं, ये भी एक फैक्टर है। पता चला कॉलेज में ले ले रहे हैं, फेल हो जा रहा है वहाँ, क्योंकि पढ़ाई नहीं होती, अच्छा एनवायरनमेंट नहीं, हम फेल हो जाएंगे, बीएमएस कंप्लीट नहीं होगी, फिर हम आठ साल में नौ साल में डॉक्टर डिग्री कर पाएंगे, फिर एमडीएमएस करेंगे और इस तरह से फिर हम पीएचडी करेंगे तो हम चालीस के हो जाएंगे। तो इसलिए एक ऐसा कॉलेज सेलेक्ट करो जहाँ के एनवायरनमेंट आपके लिए सपोर्टिव हो। तो ये फैक्टर्स मुझे लगता है आपके लिए मैटर करते होंगे। और स्टूडेंट फीडबैक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज स्टूडेंट फीडबैक हमने सारे कैंपस विजिट किए हैं, उसके बाद ही इस फैक्टर को, इस रैंकिंग को बनाया है। अब कट ऑफ्स देख लेते हैं। गुरु गोरक्षनाथ आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज, मतलब ये यूनिवर्सिटी है, ये अलग है, महायोगी यूनिवर्सिटी है ना, और ये योगी जी की यूनिवर्सिटी है, उसी में बीएमएस है और इसकी स्कोरिंग 450 से 475 के बीच में होगी अगर इस बार के अकॉर्डिंग तो आपको मिल पाएगा। लगभग ढाई lakh rank all India rank होनी चाहिए तो आपको अलॉटमेंट गुरु गोरक्षनाथ में मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। ये यूनिवर्सिटी अलग है और ये सारे कॉलेज महायोगी गुरु गोरक्षनाथ आयुष यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड है। ये इंस्टीट्यूट अलग है, ये अलग है सारे। इन सब की डिग्री जो मिलेगी वो आयुष यूनिवर्सिटी से आएगी। Major S D Singh PG Ayurvedic college Farrukhabad 300 से ऊपर मिलने वाला है। अगर कम भी है तब भी आप इनको प्रेफरेंस पर रख सकते हो। इस रैंक, इस मार्क्स के प्लस माइनस टेन या नियर अबाउट है, आपको लग रहा है, आपकी चॉइस है, आप ज़रूर उसको चॉइस फिलिंग पर रखना, है ना। नामीनाथ आगरा 260 एक्सपेक्टेड है। सरदार पटेल 300 है ना। सरदार पटेल का पासिंग परसेंटेज अच्छा है, बट लास्ट ईयर इनकी परमिशन सेकेंड राउंड में आई थी, है ना। फर्स्ट राउंड में आई थिंक नहीं था, शायद मॉपअप में आया हुआ था मुझे लग रहा है। फिफ्थ नंबर पे है एपेक्स इंस्टीट्यूट मिर्जापुर और 200 अबव स्कोरिंग होगी तो यहाँ पर मिल जाएगा। इनकी फ़ीस है two lakh thirty thousand six hundred, है ना। और सरदार पटेल है 259, ठीक है। ये फीस स्ट्रक्चर्स हो गए, कट ऑफ्स हो गए। तो वीडियो आज की यहीं तक, और इसी तरीके से वीडियोज पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करो, LIKE करो और SHARE करो।